नमस्कार, IPL से जोड़ी हुई एक और बहुत बड़ी और एहम खबर हमारे हाथ है खबर ये है, कोलकाता नाइट राइडर में बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है और ये बदलाव होगा कैप्टन को लेकर अगला कैप्टन कौन होगा कोलकाता नाइट राइडर का जाहिर तोर पर जो कोलकाता के फैंस हैं वो इस सवाल का जवाब जानना चाहते थे और ये सवाल क्यों पैदा हुआ अब इसे समझे दरसल इंग्लैंड बोर्ड ने, इंग्रिश बोर्ड ने हाली में कहा है कि उसके बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स हैं या करीब आप ये भी मान सकते कि इंग्लैंड का कोई भी प्लेयर IPL Part 2 में आपको खेलता हुआ नजर ना आए और अगर ऐसा होता है तो मतलब ये है कि इयॉन मॉर्गन जो की कोलकाता नाइट राइडर के कैप्टन है वो भी नहीं खेलेंगे इसका एक और मतलब है कोलकाता नाइट राइडर पिछले कुछ सीजन से लगातार आप देखेंगे तो स्ट्रगल कर रही है इस टीम का प्रदर्शन कुछ खास नहीं रहा है और अब वो स्थिति आ गई है जब इस टीम में बहुत बड़े बदलाव की जरूरत है तो ऐसे में टीम मैनेजमेंट ने ये तै किया है कि अब वो अपना कैप्टन बदलेगी कैप्टन बदल कर आखिर किसे नया कैप्टन बनाये जाएगा तो इसमें बस एक ही विकल्प या एक ही नाम सब के जहन के सामने आता है और वो नाम है दिनेश कार्तिक का दिनेश कार्तिक पहले भी कोलकाता नाइट राइडर के कैप्टन रह चुके हैं हालनकि उनकी कप्तानी में भी इस टीम ने कुछ बहुत अच्छा कमाल नहीं किया था लेकिन ये उमीद की जा रहे है कि चुकि बहुत जमेदारे के साथ खेलते हैं वो तो अगर उन्हें कप्तान बनाया जाए तो टीम के प्रदर्शन पर थोड़ा बहुत असर देख सकता है अगर ये बदलाव होता है तो आईपल पार्ट टू में क्योंकि पॉइंट टेवल में आप देखेंगे तो कोलकाता नाइट राइडर सबसे नीचे है तो कोलकाता के लिए एक बहुत बड़ा जटका तो ये है कि पता नहीं वो वापस जो इस प्रतियोगिता में वापसी कर पाईगी या नहीं कर पाईगी दूसरी जो बड़ी चुनौती उसके पास है वो ये कि उसके जो बाकी जो अच्छे प्लियर्स हैं जो आउट ओफ फॉर्म चल रहे हैं उन्हें किसी भी तरह से प्रदर्शन करना होगा UAE के ग्राउंड पर अगर प्रदर्शन नहीं करेगी तीम तो इसका मतलब है कि सेमी फाइनल तक के सफर को भूल जाना होगा और अब कोलकाता उस स्थिती में खड़ी जहां आठ मैच खेल चुकी है तो ऐसे में कोलकाता के सामने वापसी करना एक पहाड की तरह चुनौती सा बन चुका है तो अब कोलकाता नाइट राइडर में जो बदलाव किये जाते हैं उसका टीम के मनोबल पर और टीम के प्रदर्शन पर क्या असर पड़ता है ये सब कुछ उसी पर निर्भर करेगा वैसे एक जो बहुत एहम फैक्ट हमारे हाथ लगी है वो ये है कि KKR की कप्तानी 37 मैचों में दिनेश कार्टिक ने कप्तानी की थी और उन में से खरीब 21 मैच कोलकाता नाइट राइडर ने जीते हैं यानि अगर उनकी जीत का प्रतिशत आप निकालेंगे तो 51 प्रतिशत से ज़्यादा का निकलेगा तो आप कह सकते ही कि लगी कप्तान तो रहे हैं लेकिन इतने भी लगी नहीं रहे कि वो टीम को फाइनल तक ले जा पाए या टोर्नामेंट को जीत दिलाने में कोई बहुत बड़ा योगदान दे पाए पूरी लीग में या पूरे टोर्नामेंट में अगर आप देखेंगे तो कोलकाता नाइट राइडर ने अभी तक साथ मुकाबले खेले हैं वो पॉइंट टेबल में सबसे नीचे है ऐसे में वापसी करना एक पहाड सी चुनौती लग रही है कोलकाता नाइट राइडर के लिए उसके जो बाकी प्लेयर्स हैं देखें दो तरह की चुनौती इस वक्त सामने है एक तो प्लेयर्स जो आउट आप फॉर्म हो चुके हैं जो अच्छा खेल सकते हैं चाहे वो बल्ले बाज हो या गिन बाज हो उन्हें प्रदर्शन करना होगा यूएई में दूसरी चुनौती ये कि अगर कफ्तान बदलता है तो टीम के मोटिवेशन पर या टीम की मानसिक स्थिती पर क्या असर पड़ता है वो भी बहुत महत पूर्ण होगा या बहुत बड़ा फैक्टर होगा टीम के प्रदर्शन पर तो इन दोनों बदलाओं के बाद क्या वापसी कर पाती है कोलकाता नाइट्रागर के टीम इसके लिए थोड़ा इंतजार करना होगा